स्वागत है आप सब का इस चैनल पर मेरा रम स्वाशान की आगिक है टीम इंडिया का अफ़रानिस्तान के साथ पर T20 वर्ल कप में मुकाबला होने वाला इस मैच से ठीक पहले भारत का एक स्टार प्लेयर चोटिल हो गया है यहां बाद मैं सुर्कुमार याद अफ्ट कर रहा है उची इंजीनी पर अपडेट है वो भी आपको बताऊंगा और वो उटको कहां चोट लगी थी कैसे चोट लगी उस पार में भी बात करेंगी आपको बताऊंगा लेकिन उस से पहले आप सब को बता दूँ कि अगर आप स दे दूं ऐसी मेरी कोशिश रहती है तो इस तरह के वीडियोस देखना अगर आपको पसंदो तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब पर लिए जएका और मोटिफिकेशन बैज जरूर प्रेस कर लेज़ेगा इसके लाबा मैं चैनल से सोल या फिर लाइव आकर कि आप सब के सब्सक्राइब पर लेकिन होता ही है कि जब बॉल लगती है तो उस समय इंपक्ट उत्ता जादा रहता नहीं है लेकिन कुछ घंटो बात जो इंजिरी रहती है उसके बारे में अपडेट्स आते हैं तो बीते दिन यारी कि बारा घंटे करीब पहले तक्टिस्ट्रीम इंडिया की महाँ पर हुई महाँ पर सूरी कुमार यादफ चोटल हुए और सूरी कुमार यादफ से ही जोड़ा मतल बाद में जाकर कि पता चला की इंजिरी सीरियस और उनको अनकी इंजिरी सूरी कुमार यादफ की बट जो कुछ समय बाद प्रॉफर असेस्मेंट हो पाए क्योंगी इंजिरी चुड़े वो किस तरह की है तो उनको जो चोट लगी है तकलीफ में वो दिखाई दी हैं साब- विराट कोली भी बैटिंग कर रहे थे विराट कोली को भी एक जो फ्रोडाउन किया गया तो बॉल उनके इंटम करीब से निकली और वहाँ पर भी थोड़ा सा टेंचन में सब पत्रकार वगरा वो आगे थे कि भाई तिछ पर कुछ गर्बद चल रही है क्या कुछ हो रहा ह है आपर क्योंकि प्लेयर्स को चोट इस तरह से पहले भी लग चुकी है लेकिन वह एक शर्म हाँ पर चोटिल हुए थे खेलते समय एक बहुत अनिविन बाउंस की चलते उठा तो और उनके हाथ पर बाल लग लग थी तो इस तरीके से रोहित शर्मा भी चोटिल हो चुके ह है और विराट को ही भी अनिविन बाउंस से काफी ज़्यादा परिशान रहे थे यूए से वाले चुल लैग ने क्या होगा टीम वीडिया आगे यहां से कैसा आप करें कि यह अपने आप देखने वाली बात रहे किलाल अभी इस वीडियो में इतना ही है छोटे से समय में प जह हम पर क्रिकिट की हम बात करते हैं थैंक यू सो मच वाचिन दिस वीडियो